नमस्ते दोस्तों एक बल्फीर से आपका स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल पर आज हम बनाएंगे सूजी मोमोज जो की हेल्दी भी है और टेस्टी भी तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी सूजी के मोमोज बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सर का जार लें जार में 200 ग्राम सूजी डालें और इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लें ताकि ये पाउडर बन जाए नेक्स्ट टेप के लिए एक बाउल लें बाउल में ग्राइंड की हुई सूजी स्वादा अनुसार नमक और थोड़ा पानी डालकर इने मिक्स करें इसे 15-20 मिनट तक के लिए साइड पे रग दें ताकि ये फूल जाए तब तक हम मॉमोज की स्टफिंग की तयारी कर लेते हैं स्टफिंग गनाने के लिए सबसे पहले एक कड़ाई लें कड़ाई में दो चमच कूकिंग ओयल, दो तिन चॉप्ड लैसुन की कलिया, एक पिंच चॉप्ड अधरक, एक चॉप्ड हरी मिर्च डाले और इने थोड़ा सा भून ले अब इसमें एक एक करके सारी वेजीज, जैसे कि आदा चॉप्ड प्याज, आदा चॉप्ड शिम्ला मिर्च, एक ग्रेटेट गाजर, राइसो ग्राम ग्रेटेट बंद गोभी डालें और इने दो तिन मिनर तक के लिए सोटे करें मसालों में स्वाद अनुसार नमक, आदा चमज काली मिर्च पाउडर और एक पाउच मेगी मसाला डार कर इने मिक्स करें तो स्टफिंग तयार है, अब चलते हैं वापिस सूलजी मिक्सचर की तरफ सबसे पहले हाथ में थोड़ा सा कुकिंग ओयल लगाएं और इसका डो बना लें डो बन जाने के बाद उसमें से थोड़ा सा टुकडा निकाल लें और उसका एक पेड़ा बना लें चलिए इसे बेल लेते हैं, उसके लिए सबसे पहले थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल करें, अब स्प्रिंकल की हुए मैदे पर फेडा रखें और इसे पूरी जितना बेल लें, हमें इसे छोटा ही बेलना हैं बस इतना कि ये बाद में खुलेना, इसके अंदर तयार की हुए तरह से बंद कर दें, आप इसे अपनी मनपसंद शेप भी दे सकते हैं, हमने इसे गोल शेप दी है, यही प्रोसीजर बाकी के डोग के साथ भी रिपीट करें, चलिए तब तक हम आगे के स्टेप देख लेते हैं, उसके लिए फिर से एक कढ़ाई लें, कढ़ाई में डेड़ अगर आपके पास स्टीमर है, तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं, ध्यान रहे कि छन्नी का साइज इतना हो कि वो कढ़ाई को अच्छी तरीके से ढख लें, अब एक एक करके मोमोज रखें और इसे 10 मिन तक के लिए ढख कर रख दें, तो आप टाइम हो गया है, इसका यह देखिए हमारे मोमोज पक चुके हैं, इन्हें भार निकाल लें, तो दोस्तों यह थी हमारी हेल्दी मोमोज की रेसिपी, आपको यह कैसी लगी, कमेंट्स में जरूर बताईएगा आज के लिए इतना ही, अगर यह वीडियो आपको पसंद आईए, तो इसको लाइक करें, और ज़्यादर से ज़्यादर शेयर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करें, जिसे हैं अगरी वीडियो में और नई रेसिपीज के साथ, अपना समय देनी के लिए धन्यवाद